हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बढ़िया। हम्म चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो कल हमने संविधान पूरा बना लिया था, मतलब बना लिया था का मतलब कि सीख लिया था, है ना, कि संविधान कैसे कैसे बना, और हमने देख लिया कि किस तरीके से हमारा संविधान बन के तैयार होता है, है ना, कौन कौन से उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सब हमने याद कर लिए थे, सब हमने अपनी नोट्स बना ली थी। आज जो हम करने वाले हैं वो करने वाले हैं भारतीय संविधान की विशेषताओं के बारे में, ठीक है। आपका ये पहला टॉपिक है जो आपके सिलेबस में एज it is लिखा हुआ है, और यहाँ से मोस्ट प्रॉब्ली आपको हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। और क्योंकि देखिए थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल बन जाता है ये जो टॉपिक है भारतीय संविधान की विशेषताएं, ये थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है। और अभी आपका लेखपाल का एग्जाम हुआ था, वहां पे भी एक क्वेश्चन इस भारतीय संविधान की विशेषता से नहीं आया था, बट इससे थोड़ा सा रिलेट करके आया था। मैं अभी जब वहां पहुंचूंगा तो आपको वो बताऊंगा, ठीक है। पेट में लास्ट ईयर देखा जाए तो एक क्वेश्चन यहां से देखने को मिला था। इस बार भी जहां तक चांस है कि हर शिफ्ट में एटलीस्ट एक क्वेश्चन तो आपको देखने को यहां से मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। एंड जो लोग नए हैं, जो नहीं जानते हैं मेरे बारे में, मेरा नाम है ऋतुल प्रताप सिंह और मैंने क्लियर किए हैं ये सारे एग्जाम। लास्ट ईयर मुझे मिले थे 98 percentile in UPSSSC PET examination. शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले भारतीय संविधान की विशेषता में क्या कि भारत का जो संविधान है वो लिखित संविधान है, ठीक है। ब्रिटेन के संविधान में आप देखेंगे तो ब्रिटेन का जो संविधान है वो लिखित नहीं है, ठीक है, वो भारत के संविधान की तरह लिखित संविधान नहीं है। अमेरिका का संविधान लिखित संविधान है और सबसे छोटा संविधान है, है ना। तो भारत का संविधान जो है विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, है ना, जिसको बनाने में टोटल दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लग गए थे। और अगर देखा जाए तो कुल मिलाकर के तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां हैं भारतीय संविधान के अंदर। ये मूलता, ये मूल संविधान की बात मैं कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा इसको, डिफरेंस है दोनों में। प्रेजेंट टाइम में अनुच्छेदों की संख्या बढ़ गई है, है ना, ये डेटा चेंज हो चुका है। बट अगर मूल संविधान की बात की जाएगी तो मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और आठ अनुसूचियां थी, है ना। अब इस जो लिखित संविधान में आप कहेंगे सर इतना बड़ा संविधान बना क्यों, तो देखिए क्योंकि इसमें आपका जो कार्यपालिका है, विधायिका है, न्यायपालिका है, उन सब की जो उन, उनकी पूरी रचना जो कैसे की जाएगी, उनको उनको जो है किस तरीके से उनको उन, उनका जो निर्वाचन है वो किया जाएगा, आपकी जो कार्य प्रणाली है वो कैसे रहेगी, नागरिकों के साथ कैसा संबंध रहेगा कार्यपालिका का, है ना, और उसके बाद नागरिकों के क्या क्या अधिकार हैं, उनके कर्तव्य क्या क्या हैं, सही कई सारे विषयों का उल्लेख स्पष्ट रूप से किया गया है। इसी वजह से ये लिखित संविधान जो है भारत का, ये सबसे बड़ा हो जाता है पूरे विश्व का, है ना। इसके अलावा जो दूसरी विशेषता आती है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य की, आपको ये दिखेगा आपके प्रस्तावना यानी प्रियम्बल के अंदर, जहां पे हम शुरुआत ही करते हैं, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, शुरुआत ऐसे ही होती है ना प्रस्तावना की। तो संपूर्ण प्रभुत्व का आशय क्या होता है कि भारत अपना क्या है, भारत स्वतंत्र है। किस तरह से स्वतंत्र है आप पूछेंगे तो स्वतंत्र इस तरीके से है कि भारत चाहे वो अपने आंतरिक मामले हों चाहे बाहरी मामले हों, उसमें हर तरीके से निर्णय लेने में स्वतंत्र है। इसके पहले क्या होता था कि भारत के सारे निर्णय कौन लेते थे? जब ब्रिटिशर्स थे तो ब्रिटिशर्स लिया करते थे। तो प्रेजेंट टाइम में इसी को बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते क्या है, सोवरेन बोलते हैं। भारत कहते हैं ना कि भारत एक सोवरेन नेशन है। जब अभी अभी आपका एक रिसेंट में देखा जाता है एक विवाद हुआ था जिसमें आपको देखेंगे कि जो कई सारे मुस्लिम कंट्रीज थी वो इंडिया के खिलाफ बोल रही थी, तो भारत सरकार की जो भारत सरकार के विदेश मंत्रालय ने क्या किया, एक एडवाइजरी जारी की कि भैया देखिए ऐसा है, इंडिया एक सोवरेन कंट्री है और हम अपने डिसीजन खुद लेते हैं, हम आपके कहने से हिसाब से अपने डिसीजन नहीं कर लेंगे, ठीक है। तो स्वतंत्र होने का मतलब क्या है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होने का क्या मतलब है कि भारत क्या है, एक स्वतंत्र राज्य है। राज्य का मतलब जब कभी भी कहा जाएगा तो वो देश होता है। जब आपको इस संबंध में बात की जाएगी, भारतीय संविधान की बात करेंगे तो आपको हर जगह राज्य मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राज्य का आशय है वो देश से है, ठीक है, इससे मत समझिएगा। जब राज्य का आशय, जब आपको जो स्टेट जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, अगर जब इनकी बातें की जाएंगी तो वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जब अगर मैं यहाँ पे अभी आज मैं कभी भी राज्य बोलूंगा तो आप यही समझोगे कि सर देश बोल रहे हैं, ठीक है। तो भारत एक क्या है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य है और इसका मतलब यह है कि भारत आंतरिक और बाह्य दोनों ही क्षेत्रों में सर्वोच्च है और भारत स्वतंत्र रूप से अपनी नीतियां निर्धारित कर सकता है और चाहे उस पर अब उस पर कोई भी विदेशी दबाव नहीं होगा, चाहे प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। इसके अलावा चलिए तीसरे वाले पे क्या है हमारा, लचीला और कठोर संविधान का मिश्रण है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि भारत के संविधान में कोई चीज लिख दी गई तो लिख दी गई, उसमें बदलाव नहीं हो सकता। अगर जरूरत है तो जरूरत के हिसाब से हम उसमें बदलाव भी कर सकते हैं, है ना। तो हम कह सकते हैं कि भारत का संविधान लचीलापन और कठोरपन का एक अच्छा मिश्रण है। ये जो भारत का संविधान है ना तो अमेरिका के संविधान की तरह कठोर है और ना तो इंग्लैंड के संविधान की तरह लचीला है। ये क्या है, दोनों का मिश्रण है, है ना। जैसे भा, जो भारत के संविधान है उसमें कई सारी धाराएं ऐसी हैं जिनको परिवर्तित करने के लिए काफी सरल प्रक्रिया है और आप बड़े आसानी से संसद में साधारण बहुमत से संशोधन कर सकते हैं, ठीक है। साधारण बहुमत ले आइए और कई सारे जो वो हैं वो संशोधित हो जाते हैं, आप संशोधन बड़े आराम से कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो संविधान के अंदर जो कठोर बना देती हैं भारत के संविधान को। कौन कौन सी चीजें, देखिए, तो कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं जिसमें संशोधन के लिए सदन में उसकी समस्त सदस्य संख्या के बहुमत से तथा उस सदन में जितने उपस्थित हैं और मतदान करने वाले सदस्य हैं उनके दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता पड़ती है। हाँ, अब आप कहेंगे सर क्या बता रहे हैं, देखिए ये सब सारी चीजें मैं आपको आगे बताऊंगा, बस ये तो समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, तो अभी ज़्यादा इतना मत सोचिएगा। आपको अगर मैं जब ये सारी चीज़ें मैं आगे बताऊंगा कौन सा जो है आपका प्रावधान ऐसा है किसमें आपका दो तिहाई बहुमत चाहिए, किसमें आप सामान्य बहुमत चाहिए, तो वो सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और बहुमत को कहते क्या हैं, तो वो सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, उसको भी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, बस आप सुनते रहिए, बस कान लगा करके, है ना, ईयरफोन आपने डाल रखा होगा, बस सुनते रहिए, जो मैं बोल रहा हूँ उसको सुनते रहिए। तो कई सारे ऐसे अनुच्छेद हैं जिसमें परिवर्तन करने के लिए आपको स्पेशल मेजोरिटी की जरूरत पड़ती है, है ना। तो अब संविधान के वो भाग जिनका संबंध संघ और राज्य के अधिकार क्षेत्र से है, उसमें संशोधन के लिए क्या व्यवस्था है कि उसमें संशोधन तब तक नहीं होगा जब तक कि आधे राज्य इस पर अपनी स्वीकृति प्रदान न कर दें, तब तक उस पर कोई सम, जो संशोधन होता है वो नहीं होता है। तो हम कह सकते हैं कि भारत का संविधान लचीला और कठोर संविधान का एक मिश्रण है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है भारत का संविधान कैसा है, तो भारत का संविधान ना तो लचीला है ना तो कठोर है, ये क्या है, दोनों का एक मिश्रण है, है ना। चलते हैं आगे, चलते हैं। अगला हमारा जो विशेषता है भारतीय संविधान की वो क्या है, गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली। इसका मतलब क्या होता है, देखिए गणराज्य एक शब्द होता है गणराज्य। गणराज्य का मतलब होता है ऐसे राज्य से है, राज्य देखिए आया ना, राज्य का मतलब देश है ना, एक ऐसा देश जिसमें जो शासन का प्रधान है, जो शासन का मुखिया है, वो अनुवांशिक ना होकर के, अनुवांशिक मतलब जैसे कि राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ठीक है, गणतंत्र, सीधा इसको याद रखिए ऐसे कि राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ठीक है, ये तो याद हो सकता है, सुपर थर्टी का डायलॉग है ना, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, बस बनेगा वही जो हकदार होगा, है ना। तो गणराज्य का तात्पर्य ऐसा है कि जिसमें शासन का प्रधान क्या होता है, अनुवांशिक ना होकर के जनता द्वारा निर्वाचित होता है, है ना। हालांकि अपने देश में कई सारी पार्टियां ऐसी हैं जो पिछले कई साले साल कई सारे वर्षों से एक तरह से देखा जाए तो अनुवांशिक ही वहाँ पे चलता आ रहा है। फिलहाल छोड़िए, वो उस मुद्दा हमारा मुद्दा नहीं है, ठीक है। तो गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली का मतलब ये हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, हमारे शासन का जो सर्वोच्च पदाधिकारी होता है वो कौन होता है, वो होता है राष्ट्रपति, और उसका निर्वाचन कौन करता है, जनता के द्वारा जो निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं, है ना। जैसे एमएलए हो गए आपके, आपके जो, जो एमपी हो गए, वो सब जाकर के राष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं। ये क्या है, आप एमपी का क्या करते हो, डायरेक्ट इलेक्शन करते हो, आपके प्रतिनिधि हैं, आपके जिले के प्रतिनिधि हैं, और वो जाकर के किसको चुनते हैं, वो चुनते हैं राष्ट्रपति को। तो जो गणतंत्रात्मक का मतलब I think आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो इसके पहले क्या था भारत में, राजतंत्रात्मक प्रणाली थी, है ना, राज राजतंत्र चला आ रहा था, तो उसको खत्म करके भारतीय संविधान ने क्या किया कि गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली का जो सिस्टम है वो लागू कर दिया पूरे देश के अंदर, ठीक है। अब देखिए अगला है संघात्मक शासन। संघात्मक शासन का क्या मतलब हुआ, भारत राज्यों का एक संघ है। इसका मतलब देखिए आपको उसमें मिलेगा India is a union of state, India is a union of states. और टोटल कितने सब राज्य हैं भारत में? भारत में उनतीस राज्य, उनतीस की अट्ठाईस, अट्ठाईस राज्य हैं, है ना। भारत में अट्ठाईस राज्य हैं और केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन किया गया है।
और इसके लिए क्या किया गया है, शक्तियों का विभाजन कैसे किया गया है, तीन सूचियां बनाई गई हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। और जो अवशिष्ट विषय हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद के पास में है, ठीक है। तो इससे हम कह सकते हैं कि भारत क्या है, केंद्र राज्यों के बीच में शक्तियों का विभाजन किया गया है और इसी को हम कहते हैं संघात्मक शासन, ठीक है। अब देखिए, भारत में संघात्मक शासन तो है, संघात्मक शासन तो है, लेकिन संघात्मक के साथ साथ भारत में एकात्मक शासन भी है। एकात्मक शासन का मतलब क्या हुआ कि जो संविधान का ऊपरी ढांचा है वो संघात्मक है, लेकिन इसकी आत्मा एकात्मक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा नहीं है जैसे कि अमेरिका में क्या है कि अमेरिका के राज्यों के पास एक शक्तियां हैं। अमेरिका भी जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तो कई सारे स्टेट्स को यूनाइट किया गया है अमेरिका के अंदर और फिर उनको एक कंट्री बना दिया गया है। और वहाँ की स्टेट यानी राज्यों के पास ये अधिकार है कि वो जब चाहेंगे तब अमेरिका से अलग हो सकते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से अलग हो सकते हैं, है ना। जैसे अगर वहाँ पर वहाँ पे एक लॉस एंजलिस करके सुना होगा ना, एल ए एल ए करते हैं सब, तो एल ए है, एल ए अगर चाहे कि हम अलग होना चाहते हैं तो वो अलग हो सकता है, है ना, उसके पास अधिकार है। लेकिन भारत में जैसे भी मान के चलिए, जैसे जम्मू कश्मीर है ना, जान दे देंगे इसके लिए, है ना, <laughs> याद आया। तो जम्मू कश्मीर अगर ये चाहे कि हम अलग हो जाएंगे तो अलग नहीं हो सकता, वो अलग नहीं हो सकता। भारत का संविधान क्या है, इंडिया क्या है, एक यूनियन ऑफ स्टेट्स है, है ना। भारत का संविधान वैसा नहीं है। तो भारत का संविधान का ऊपरी ढांचा देखने में संघात्मक लगता है, लेकिन इसकी जो सोल है, जो आत्मा है, वो एकात्मक है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक और मेन है धर्मनिरपेक्ष राज्य। भारत कैसा राज्य की स्थापना करता है, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि धर्म के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। और ये हमारे संविधान के अंदर लिखा गया है कि कोई भी सरकारी नौकरी हो गई, कहीं पे भी धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। और देश के सभी नागरिकों, नागरिक जो हैं उनको किसी भी धर्म को स्वीकार करने और उसके प्रचार करने की स्वतंत्रता है। आप अगर मुस्लिम हैं तो आप मुस्लिम, आप अपना मुस्लिम जो है प्रैक्टिसेस उसको आप प्रैक्टिस करिए, हिंदू हैं तो हिंदुइज्म के जो प्रैक्टिसेस हैं उनको प्रैक्टिस करिए, है ना। कोई आपको बुद्धिज्म है तो बुद्धिस्ट के, और, और जो है जैन है तो जैनिज्म के, जो भी आप हैं, जो जैसे भी हैं आप करिए, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। तो धर्म को स्वीकार करने और उसका प्रचार करने की स्वतंत्रता है देश के अंदर, और राज्य से सहायता प्राप्त स्कूलों और कॉलेजों में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, ऐसा हमारे संविधान में लिखा गया है, ठीक है। चलते हैं आगे, चलते हैं। समाजवादी राज्य, देखिए हालांकि जब भारत का संविधान बना था तो वहां पे समाजवादी राज्य की संकल्पना नहीं की गई थी, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन होता है, इंदिरा गांधी के टाइम में किया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन, और उसमें ही प्रस्तावना के अंदर एक शब्द जोड़ा गया समाजवादी, समाजवादी शब्द जोड़ दिया गया प्रस्तावना के अंदर, ठीक है। तो याद रखिएगा कि समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। कई बार ये क्वेश्चन डायरेक्टली आस्क किया गया है, आप अभी सीडीएस के पेपर में भी शायद पूछा गया था, ठीक है।
तो समाजवादी राज्य की संकल्पना यही से आप, आप कहेंगे सर समाजवादी राज्य क्या होता है? देखिए ये कॉन्सेप्ट जो है आप जो आपके यूएसएसआर है वहां से लिया गया था। देखिए समाजवादी राज्य का मतलब क्या होता है? धन का विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण का मतलब क्या हुआ कि जैसे धन को कहीं एक जगह नहीं, देखिए जैसे ये सर्किल होता है, ठीक है, ये सर्किल का केंद्र है, ठीक है, तो सर्किल का केंद्र है तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि धन का केंद्रीकरण का मतलब हुआ कि यही यहीं पे ये पूरा का पूरा मान लीजिए ये देश है, ये आपका देश है और देश में कहीं एक जगह है और यहीं पे कुछ लोग रहते हैं, चंद लोगों के पास पूरे देश की संपत्ति हो, तो उसको कहते हैं धन का केंद्रीकरण। और वहीं अगर यही एक जगह पे केंद्रीकरण ना होकर के, धन केंद्रीकृत ना होकर के पूरे देश के अंदर ऐसे ऐसे बटा हुआ हो, तो उसको कहते हैं धन का विकेंद्रीकरण सिद्धांत। मतलब कि सब गरीब नहीं होने चाहिए, गरीब नहीं होने चाहिए, जो, जो आपके अमीर लोग हैं उनसे आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, उनसे पैसे लेकर के गरीबों को दोगे। तो सब ऐसे राज्य, ऐसे आपके यहाँ देखिए अपने भारत में कैसी व्यवस्था है, अपने भारत में मिश्रित व्यवस्था है, ठीक है। मिश्रित का मतलब क्या है कि समाजवादी राज्य तो है भारत, लेकिन मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब ये हुआ कि ना तो यहाँ पे हम पूंजीवाद को बढ़ावा देते हैं, ना तो हम समाजवाद को बढ़ावा देते हैं, हम मिश्रित हैं। मिश्रित का मतलब ये हुआ कि हम जो पूंजीवाद है उनके साथ भी खड़े हैं, जो हम समाजवाद हैं उनके वादी हैं उनके साथ भी खड़े हैं, ठीक है। तो बस इतना इस पॉइंट में रखिए, याद रखिएगा कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा समाजवादी शब्द जोड़ा गया। समाजवादी शब्द का मतलब मैंने बता दिया आपको, धन का विकेंद्रीकरण, ठीक है। चलिए इसके बाद है आपका संसदीय शासन की स्थापना, ठीक है। तो देखिए इसमें संविधान होना चाहिए, ये संशोधन क्या लिखा गया है, संविधान है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो संविधान द्वारा संसदीय शासन की स्थापना की गई है। भारत में जो राष्ट्रपति है वो कार्यपालिका का औपचारिक प्रधान है। औपचारिक प्रधान का मतलब क्या हुआ कि भैया उसके पास देखिए ना, अब राष्ट्रपति यानी अपने दादाजी, दादाजी के पास दादी जी अब तो हुई है ना, है ना, तो मैं अगर राष्ट्रपति बताऊंगा तो मैं दादाजी बोलूंगा, ठीक है। तो दादाजी के पास क्या है, दादाजी के पास ऐसा नहीं है कि बहुत सारी शक्तियां हैं पूरे जो है हैं तो वो सुप्रीम, लेकिन उनके पास शक्तियां केवल नाम मात्र की हैं, है ना, केवल वो साइन करने के लिए हैं अपने यहाँ दादाजी। वहीं देखिए अब वहाँ पे अमेरिका के संविधान में देखिए, वहाँ पे दादाजी सर्वोच्च हैं, बाइडन जी को देखिए, है ना, बाइडन दादा देखिए, अलग अलग रोज रोज कुछ ना कुछ डिसीजन ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पे इंडिया के अंदर क्या ले सकते हैं, नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि इनको शक्तियां नहीं प्रदान की गई हैं। तो पूरा का पूरा जो शासन संबंधी वास्तविक शक्तियां हैं वो किसके पास है, वो है प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल के पास। तो संसदीय शासन का मतलब यही हुआ, ठीक है। और मंत्रिमंडल अपनी शासन संबंधी नीतियों के लिए संसद के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है, उत्तरदायी होता है, ठीक है। इसके अलावा मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई है नागरिकों के लिए। कितने मौलिक अधिकार हैं टोटल? छह मौलिक अधिकार हैं, है ना, छह मौलिक अधिकार हैं। पहले क्या हुआ करता था, पहले सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन 1978 में एक संशोधन होता है, कौन सा, उसका नाम क्या था, चौवालीसवां।
चौवालीसवां संविधान संशोधन होता है और उसमें क्या करते हैं, जो संपत्ति का अधिकार था यानी सातवां आपका अधिकार था, उससे सातवें अधिकार को खत्म कर दिया जाता है, ठीक है, चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। तो छह मूल अधिकार दिए गए हैं, वो किस लिए दिए गए हैं भैया? अगर आप इस देश में रहते हैं तो आपके पास इतने अधिकार हैं, आपके अधिकारों का हनन नहीं किया जाएगा, ठीक है, जिसमें आपका स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, और उसके बाद संस्कृति व शिक्षा का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। तो इतने अच्छे अधिकार हैं आपके। अब आप कहेंगे सर आप तो ऑर्डर में नहीं बताया, तो यार ऑर्डर में थोड़ी ना बता रहा था मैं, <laughs> ठीक है, ऑर्डर में बताना जब आपको मैं पढ़ाऊंगा मौलिक अधिकार तो वहाँ पे ऑर्डर में बताऊंगा, एक एक अच्छे से डिस्कस करेंगे। चलिए, इसके बाद भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य की व्यवस्था की गई बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अच्छा, बयालीसवें संविधान संशोधन को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है भैया, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसको बोला जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला जाता है, है ना, छोटा संविधान ऐसा बोल, लघु संविधान, कुछ भी पढ़ लो, ठीक है। तो बयालीसवां संविधान संशोधन में क्या किया गया, मौलिक कर्तव्य जोड़ दिए गए। और ये लिए कहाँ गए से, कहाँ से गए थे? ये लिए गए थे यूएसएसआर यानी सोवियत संघ के संविधान से। और दस कर्तव्य जोड़े गए भारतीय संविधान के अंदर। हालांकि वर्तमान में कुल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए हैं, बाद में एक और कर्तव्य ऐड किया जाता है इसमें, है ना। तो कुल मिलाकर के इसके बारे में भी देख लीजिए। इसके बाद है नीति निदेशक तत्व, कहां से लिया गया है ये? ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आयरलैंड के संविधान की तरह भारत के संविधान के अंदर भी नीति निदेशक सिद्धांत को जगह दी गई है। और देखिए क्या होता है नीति निदेशक सिद्धांत, आप कहेंगे, देखिए गांधीयन प्रिंसिपल, जिसने भी पढ़ा होगा गांधी के सिद्धांत, है ना, तो नीति निदेशक तत्व तो गांधीयन प्रिंसिपल की ही then है। वो उनका मानना ये था कि एक जो समृद्ध राष्ट्र होता है, समृद्ध देश होता है, वहां पे सरकार की नीतियां किस तरीके से बननी चाहिए, सरकार की जो केंद्र और राज्य सरकार है वो कैसे जनता के बारे में अच्छे से अच्छे नीतियां ला करके उनका जो, उनको सुखी बनाने का जो प्रयत्न है वो कैसे करेंगी, वो सब के सब यहाँ नीति निदेशक तत्वों में आपको वर्णन उनका मिलता है, ठीक है। नीति निदेशक तत्वों में वर्णन इनका मिलता है, तो ध्यान रखिएगा इसको, नीति निदेशक तत्वों के बारे में इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और जब मैं पढ़ाऊंगा तो इसके बारे में एक एक आर्टिकल भी डिस्कस करूंगा। लास्ट ईयर यहाँ से एक क्वेश्चन आया था, किसमें, आपका पेट में, पेट में एक क्वेश्चन आया था, शायद ये यूनिफॉर्म सिविल कोड से आया था, आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड से आया था, या फिर शायद पंचायत, पंचायत से आया था शायद, हाँ पंचायत से एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो पंचायत तो अभी पढ़ाऊंगा भी मैं, ठीक है। अब देखिए, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हमारे देश की न्यायपालिका में संविधान तथा मूल अधिकारों के संरक्षक के रूप में कार्य करती है। कौन? न्यायपालिका, ठीक है। जैसे अब आप कहेंगे इसका मतलब क्या हुआ सर, तो देखिए मान लीजिए देश की संसद में एक कोई कानून पास करता है जो पास होता है, जो क्या करता है, हमारे संविधान के का जो उल्लंघन कर रहा हो, ठीक है, मूल अधिकार या फिर संविधान का उल्लंघन कर रहा हो, तो सर्वोच्च न्यायालय उसमें इंटरफेयर करती है और उसको असंवैधानिक घोषित कर देती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो न्यायपालिका है वो संविधान और मूल अधिकार के संरक्षक या फिर गार्डियन के रूप में कार्य करती है। इसके बाद है आपका वयस्क मताधिकार, ठीक है। अच्छा, सर्वोच्च न्यायालय, भारत में सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए कब हुई थी, ठीक है। बता दूं क्या मैं बता दूं, क्या याद आएगा? मैंने आपको पहले दिन बताया था, जो आपका पॉलिटी का पहला लेक्चर हुआ था उसमें मैंने आपको बताया था, ठीक है। मैं एक दे सकता हूँ, हिंट दे सकता हूँ, पिट्स इंडिया एक्ट, अगर वो याद होगा तो आप बता दोगे। चलिए, वयस्क मताधिकार, वयस्क मताधिकार क्या है सबको पता होगा यार कि भैया आप क्या कर सकते हो, अगर 18 वर्ष से ज़्यादा के हो तो आप वोट दे सकते हो, है ना, जिसको मतदान बोलते हैं। आप वोटिंग कर सकते हो और अपने जो प्रतिनिधि हैं उनको सेलेक्ट कर उनको इलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, आपके जो एरिया के प्रतिनिधि के रूप में, ठीक है, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो या फिर आपकी पंचायत हो गई, वहाँ पे भी आप ऐसा अपना जो रिप्रेजेंटेटिव है उसको आप इलेक्ट कर सकते हो अगर आप अट्ठारह साल के ऊपर के हो, ठीक है। इसके अलावा अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए विशेष अधिकार दिया गया है संविधान के अनुच्छेद 17 में। इसमें सॉरी, अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का अंत है, यानी अनटचेबिलिटी, है ना। अनटचेबिलिटी मतलब क्या था, देखिए पहले क्या था, कई सारी प्रैक्टिसेस की जाती थी भारत में, है ना, जो इलीगल थी। क्या कि अगर आप अनुसूचित जाति या जनजाति के हैं तो आप ये नहीं कर सकते, छुआछूत जिसको बोलते हैं ना, तो छुआछूत का अंत किया गया अनुच्छेद 17 के द्वारा। और संविधान ने देश में सामाजिक समानता, जो आप, मैंने अभी आपको बताया, सामाजिक समानता जो है उसको स्थापित करने का प्रयत्न किया, ठीक है। इसके अलावा भारत क्या है, विश्व शांति और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा का पक्षधर है। मतलब भैया अंतर्राष्ट्रीय सहयोग बना के रखिए, विश्व शांति बना के रखिए, पूरे देश में लड़ाई वड़ाई फर्जी का मत करिए। यही देखिए, अच्छा देखिए, हम कभी भी क्या करते हैं, इंडिया क्या कभी पहले वार करता है? नहीं करता है। तीन तीन लड़ाइयाँ लड़ी भारत ने, लेकिन पहले कभी वार किया? नहीं किया। तो भारतीय संविधान में क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और विश्व शांति के आदर्श को मान्यता दी गई है। और संविधान के अंदर राज्य का यह कर्तव्य निश्चित किया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, शांति और सुरक्षा के लिए प्रयत्न करें और वसुधैव कुटुंबकम के आदर्श को स्वीकार करें। वसुधैव कुटुंबकम मतलब earth, whole earth is my family, ऐसा कुछ होता है। इसका मतलब पूरी पृथ्वी हमारा परिवार है या पूरा ब्रह्मांड हमारा परिवार है, यही इसका मतलब होता है आई थिंक वसुधैव कुटुंबकम का, हाँ यही होता भी है। तो इसके आदर्श को भारत का संविधान मानता है, ठीक है। एक और है थोड़ा सा कि भारत का जो संविधान की एक विशेषता है एकल नागरिकता, है ना। एकल नागरिकता अक्षय कुमार से याद कर लीजिए, ठीक है, एकल नागरिकता अक्षय कुमार से याद कर लीजिए।
अक्षय कुमार साहब को कहाँ की नागरिकता मिली है? इनको कनाडा के नागरिक हैं ये। ये कनाडा के नागरिक हैं। अब ये कनाडा के नागरिक अगर हैं तो क्या ये भारत के नागरिक होंगे? नहीं, ये भारत के नागरिक नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि हमारा जो संविधान है वो एकल नागरिकता प्रदान करता है, यानी कि अगर आप किसी दूसरे राज्य की, किसी दूसरे राज्य मतलब कंट्री है ना <laughs> तो किसी दूसरे कंट्री की आपके पास अगर नागरिकता आ जाती है तो आपके भारत की नागरिकता ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाती है। और ये कॉन्सेप्ट हमने कहाँ से लिया था? ये लिया है हमने ब्रिटिश के संविधान से, है ना, ब्रिटिशर्स के संविधान से लिया है, ठीक है। तो यही रहा आपके क्वेश्चन। अगर आपको ये सारे याद हो गए, याद हो जाने का मतलब है समझ गए आप, याद करना कुछ नहीं था इसमें, आपकी समझ कितना है, ठीक है। डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाता है, भारत का संविधान कैसा है? एकात्मक, संघात्मक, है ना, और धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। तो ऐसे करके क्वेश्चन पूछा जाता है, और उसमें बोल देगा कि निम्न में से क्या भारत के संविधान की विशेषता नहीं है, है ना, जिसको सेलिएंट फीचर्स बोलते हैं। तो आप उसी में फंस जाते हैं, क्योंकि आपने क्या है, आपने तो रट्टा मार के रखा है, ठीक है। तो रट्टा नहीं मारना है, ठीक है, समझना है। अगर समझ में नहीं आया हो तो टू एक्स पे चला के देख लीजिए। और हाँ, मैं हमेशा अपने सारे स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि देखो, अगर आप लाइव देख रहे हैं तब तो ठीक है, अगर लाइव नहीं देख रहे हैं और आपके पास टाइम कम है तो वीडियोस को हमेशा टू एक्स पे चला के देखिए, वो बेटर होता है, ठीक है। तो वीडियोस को टू एक्स पे चला करके जल्दी जल्दी से ख़त्म कर लिया करिए, अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तब। मैं तभी कह रहा हूँ, ऐसा नहीं रिवीजन के लिए मैं ये बोल रहा हूँ, अदरवाइज आप क्या करेंगे, अगर आपके क्वेश्चंस चल रहे हैं तो टू एक्स पे चला के भले देख लीजिए, लेकिन अगर थियरी आप पढ़ रहे हो तो आप टू एक्स पे चला के मत देखा करिए, मत देखा करिए, है ना, ठीक है। चलिए यहीं पे आज खत्म करते हैं। I hope आपको सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा, एंड ठीक है, गॉड ब्लेस you all.